अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। हमारा खास कार्यक्रम है रियल पर रियल फीडबैक, जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं विद्या बालन की शॉर्ट फिल्म नटखट के बारे में। विद्या बालन की शॉर्ट फिल्म नटखट का प्रीमियर जिओ मामी फिल्म फेस्टिवल में रिलीज हो चुका है और ये फिल्म आपके होश उड़ाने लायक है। हर साल मुंबई में होने वाले MAMI फिल्म फेस्टिवल को इस बार यूट्यूब पर किया जा रहा है। इसी में विद्या बालन की फिल्म नटखट को दिखाया गया। इस फिल्म के सहारे हमारे लड़के ही लड़के रहेंगे वाली सोच पर सीधा प्रहार किया गया है। बात करते हैं फिल्म की कहानी की, तो फिल्म एक छोटे स्कूल के बच्चे सोनू की कहानी है, जो छोटी सी उम्र में ही लड़कियों को छेड़ने, उन्हें अगवा करने और जंगल ले जाकर सबक सिखाने जैसी चीज़ें सीख रहा है। उसकी माँ का किरदार विद्या बालन ने निभाया है, जो कि घरेलू हिंसा का शिकार है और अपने बच्चे की ऐसी हरकतों से काफ़ी परेशान है। सोनू एक पितृसत्ताक परिवार में रहता है, जहां औरतों को पर्दे में रखा जाता है और उनकी इज्जत नहीं की जाती है और उन्हें बिल्कुल भी अपनी बात रखने की आज़ादी नहीं होती है। बात करते हैं फिल्म में परफॉर्मेंस की, तो विद्या बालन स्टारर फिल्म में बहुत सारे करेक्टर हैं जिन्होंने छोटा-छोटा रोल निभाया है और जो कि बहुत ही बढ़िया निभाया है। फिल्म में सोनू का किरदार और उनकी मां का किरदार बहुत ही ज़्यादा फोकस किया गया है। विद्या संग उनके बेटे सोनू की केमिस्ट्री भी काफ़ी अच्छी लगी है। विद्या बालन संग उनके बेटे सोनू के किरदार में चाइल्ड एक्टर ने बहुत ही बढ़िया काम किया है। विद्या एक ऐसी माँ के किरदार में शाइन करती हैं जो अपने बच्चे को कहानी के सहारे नई सीख देकर उसे बेहतर इंसान बनाने की जद्दोजहद में लगी हुई हैं। बात कर लेते हैं फिल्म के डायरेक्शन की। इस फिल्म को डायरेक्टर शान व्यास ने बनाया है। शान ने इसे राइटर अनुकंपा हर्ष के साथ मिलकर लिखा है। ये कहानी बहुत ही खूबसूरती से लिखी गई है और उतनी ही खूबसूरती से दिखाई भी गई है। हमारे समाज में लड़कियों के साथ होने वाले छेड़छाड़, शोषण और लड़कों को मिलने वाली छूट और उनका लड़कियों के प्रति व्यवहार और सोच इस फिल्म में बखूबी तरीके से दिखाई गई है। बात करते हैं फिल्म के डायलॉग की, तो इसमें बहुत ही शानदार तरीके से कई सारे डायलॉग डाले गए हैं जो हमारे समाज की सोच पर ती-, तीखा प्रहार करते हैं। लड़का है तो जाने दो, लड़कियां क्या किसी लड़के पर हाथ उठा सकती हैं भला, मना नहीं करोगी तो ये बर्बाद हो जाएंगी, जब लड़कियां माने ना तो उठवा लेना चाहिए। इस तरह के तमाम डायलॉग हैं जो हमारे समाज की बड़ी प्रॉब्लम्स को साफ दिखाते हैं। इस फिल्म में उन डायलॉग का इस्तेमाल किया गया है और ये काफ़ी दमदार तरीके से दिखाए गए हैं।
Prabhasakshi की टीम की तरफ से फिल्म नटखट को पाँच में से चार स्टार, एक स्टार इसकी खूबसूरती के लिए जो बहुत ही अच्छे से लिखी गई है इसकी कहानी और इसमें किरदारों ने भी बहुत ही शानदार काम किया है। इसके अलावा डायरेक्शन बहुत ही कमाल का किया गया है। तो कुल मिलाकर ये short film आपकी उम्मीदों पर खरी उतरेगी और आपको एक बहुत ही बढ़िया संदेश देगी और हमारे समाज को आईना दिखाएगी। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें प्रभासाक्षी के साथ। नमस्कार।